हलो फ्रेंड्स आज आईए आज हम देखते हैं कि केंदरी विद्यालाय में एडमिशन के लिए आपके बच्चों का मिनिमम और मैक्जिमम एज लिमिट कितना होना चीए इसके लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं गुगल पे और गुगल पे टाइप करते हैं केंदरी विद्यालाय शंगठन की वेबसाइट खोचते हैं ऊपना वेबसाइĆ है तो आपको नया वेबसाइट में जाने के लिए इस लिंक पे क्लिक करना होगा और यह हमारा केंद्री विद्यालाई- संगठन का नया वेबसाइट ऊपन हो गया यहां से हम देखते हैं हमको जाना होगा academics में और admission इस लिंक पे कलिक कीजिए जैसे इस लिंक पर क्लिक करेंगे आप एक PDA ऊपन होगा, इस PDA में जैसे आप नीचे आते हैं तब आपको कुछ-कुछ instructions मिलेंगे आपके बच्चों के admission के लिए और इस instructions को पढ़के आप अपने बच्चों का admission confirm कर सकते हैं कि आपका बच्चा किसी class में admission के लिए रिजिबल है या नहीं है आज के इस video में हम ये बताना चाह रहे हैं कि आपके बच्चे का कंद्री विद्यालाई में admission के लिए minimum और maximum age limit कितनी होने चाहिए अलग-अलग लक्षाओं में admission दिलाने के लिए तो हम देखते हैं यहाँ पे जो भी हम यहाँ पे age limitations calculate करेंगे वो हम age limitations calculate करेंगे 1st April जो भी year में हम admission दिलाना चाहते हैं year का एक अप्रेल से हम calculate करेंगे तो class 1 के लिए हम देखें class 1 के लिए हमारे पास minimum age limit होनी चाहिए minimum age होना चाहिए 5 साल मतलब बच्चा 5 साल complete अगर कर लिया है as on 1st April 2020 तब वो बच्चा 2020 में कच्छा 1 में प्रवेस लेने के लिए पात रहोगा और उसी तरह उसका maximum age limitation होगा 7 साल मतलब अगर बच्चा 5 साल से 7 साल के बीच में है तब ही वो class 1 में admission के लिए eligible है वैसे ही class 2 के लिए देखें तो class 2 के लिए हमारे पास age limitation है minimum है 6 year और maximum है 8 years class 3 के लिए minimum 7 years maximum 9 years class 4th के लिए 8 years and 10 years 5th के लिए 9 years and 11 years इसी तरह से हम total class 10 तक के लिए minimum और maximum age limit केंद्री विद्याले शंगठन ने अपने notification पे दिया हुआ है इस age limitation पे कुछ exemptions भी है exempted categories भी आते हैं like the maximum age limit can be relaxed for 2 years in case of deficient differentially abued children मतलब जो बच्चे विकलांग है जिनमे कुछ विकलांगता है उन बच्चों के लिए केंद्री विद्याले संगठन ने एक wishes शूट दी है उन बच्चों को 2 साल का age restriction में age limitation में शूट दी आती है वो 2 साल का जो शूट है वो दोनों में दिया जाएगा that is minimum age limitation में दो साल का जोट रहेगा और maximum age limitation में भी दो साल का चूट रहेगा वहीं आते हैं देखते हैं point B पे इस point में हम देखेंगे कि class 11th में admission ले रहे बच्चों के लिए कोई age limitation नहीं है वैसे ही class 12th में admission ले रहे हैं बच्चों के लिए भी age limitation लिए है उसने दस्ट भी दो साल पहले दिया और अब वो 11th में admission लेना चाहता है बीच में कुछ years का अगेप है तो वहाँ पे age restriction वाली problem अमान्य नहीं रहेगी मतलब अगर बच्चा continuously पढ़ रहा है तो वहाँ पे उसकी minimum और maximum age limitation में कोई restriction नहीं है आगे की जानकारी हम और अपने अगले वीडियो में देंगे तो आगे की जानकारी के लिए आप हमारा अगला वीडियो जरूर देखें आज के लिए इतना ही thank you